Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह राजनीति विज्ञान का जो एक इंपॉर्टेंट Chapter है समकालीन विश्व में सुरक्षा यानी Security in the Contemporary World, इसका ऑलरेडी हम इंट्रोडक्टरी यानी परिचय वाला कंसेप्ट कर चुके हैं, प्लीज देख लीजिएगा। यानी इस पूरे Chapter में हम क्या देखेंगे। आज इसका पहला और महत्वपूर्ण टॉपिक हम शुरू करने जा रहे हैं कि सुरक्षा की अवधारणा क्या है, यानी what is the concept of security, सुरक्षा का मतलब क्या है। एक बहुत सारगर्भित तरीके से शॉर्ट पॉइंट्स में देखने का प्रयास करेंगे और इसको समझेंगे। पर इससे पहले कि ये बेहद खास टॉपिक हम शुरू करें, एक बात की जानकारी आपको हमेशा की तरह दे दूं कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क ग्रहण करते हैं। आप UP board से पढ़ रहे हो, एमपी बोर्ड से पढ़ रहे हो, Bihar board से पढ़ रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ रहे हो, आपकी सारी की सारी शिक्षा यहां क्या है, बिल्कुल निःशुल्क है। यहां पर आपको कभी भी एक या दो Chapter पढ़ने के बाद आपको पेड सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं बोला जाएगा, ना आपसे किसी तरीके की यहां पर कूपन कोड या डिस्काउंट कोड की जरूरत लगेगी। तो ये बिल्कुल निःशुल्क अध्ययन है, पूरा का पूरा सिलेबस हम बिल्कुल free of cost Magnet Brains Hindi पर हिंदी माध्यम में दे रहे हैं, जो इंडिया का इकलौता चैनल है जो आपको सारे सिलेबस को निःशुल्क रूप से हिंदी माध्यम में कवर कर रहा है। तो इस इंपॉर्टेंट बात को सब तक पहुंचाइए और इसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ हम ये टॉपिक की शुरुआत करते हैं कि आखिर सुरक्षा की अवधारणा क्या है, सुरक्षा का मतलब क्या है। अब देखिए, मैंने आपको परिचय वाले भाग में भी बताया था कि सुरक्षा जो है वो एक ऐसा आयाम या ऐसी भावना है कि हम सभी सुरक्षित हैं। हम किस चीज से सुरक्षित हैं? जान से, माल से, पर्यावरण से, हर चीज से। यानी अपने अपनी जान का सुरक्षित होना, अपने संसाधनों का सुरक्षित होना, अपनी सीमाओं रेखाओं का सुरक्षित होना, और हमें किसी भी प्रकार का कोई खतरा नहीं है, ये जो भाव है ये सुरक्षा है। ठीक है। अब ये सुरक्षा आर्थिक भी हो सकती है, सामाजिक भी हो सकती है, राजनीतिक भी हो सकती है और पर्यावरणीय भी हो सकती है। कैसे, इसकी बात मैं आगे करूंगा। पर एक चीज समझिए कि सुरक्षा की अवधारणा प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रीय हित की अवधारणा से जुड़ी है। यह बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। राष्ट्रीय हित की अवधारणा से जुड़ा है का मतलब क्या है कि अगर सुरक्षा नहीं है, अगर यह आपको लगता है कि सुरक्षा मिलना संभव नहीं है, तो समझ लीजिए आपका राष्ट्रहित कहीं ना कहीं खतरे में है, है ना। Because the very essence of existence of a state और a nation depends on its very essence of security और सोवरेनिटी। यानी जब तक आपको प्रभुसत्ता या प्रभु सत्तात्मक होने की भावना नहीं नजर आएगी। अब सवाल आता है प्रभुसत्ता क्या होती है, संप्रभुता क्या होती है। संप्रभुता का मतलब है कि आप क्या निर्णय लेंगे इस पर किसी का दबाव ना हो। और यह दबाव कब हो सकता है? जब आप सुरक्षित ना हो। बात समझिए ना, जैसे आपके घर का दरवाजा है, आपने कुंडी लगा रखी है, सुरक्षित हैं आप, तो कोई घर में थोड़ी बोलेगा चलो लॉकर कहां है दिखाओ, चलो ये पैसे मुझे दो। आपका निर्णय आपका है। लेकिन अगर कोई घर में घुस जाए गन पॉइंट पे, चलो इधर चलो, ये निर्णय लो, यहां से लॉकर निकालो, यानी आप अब प्रभुसत्तात्मक नहीं रह गए, अब आप अपने स्वयं के निर्णय खुद नहीं ले सकते। तो जब तक स्वयं के निर्णय लेने का अधिकार चल रहा है तब तक वो सुरक्षित है। इसलिए सुरक्षा की जो अवधारणा है वो राष्ट्रीय हित की अवधारणा से जुड़ी है। It is a matter of national importance, आप कह सकते हैं। So security is a subject matter of subject matter of national security. ठीक, राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ ये मैटर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, सुरक्षा राज्य के अस्तित्व की गारंटी है। It is a guarantee of what? Existence of state. मैंने अभी आपसे बताया कि अगर सुरक्षा है, अच्छा एक बात और देख लीजिए कि राज्य का पहला और प्राथमिक कार्य सुरक्षा की प्राप्ति है। क्यों? क्योंकि राज्य के अस्तित्व की गारंटी है सुरक्षा ना, इसलिए जो प्राइमरी फंक्शन है स्टेट या देश का, या राज्य का मतलब स्टेट है। जब भी आप Political Science पढ़ते हैं तो राज्य का मतलब आप देश को लेकर चलेंगे, स्टेट है ना, ये नहीं कि स्टेट का मतलब आप समझ लीजिएगा तो देश के अंदर छोटे छोटे स्टेट होते हैं। तो जो स्टेट या राज्य है उसका सबसे पहला कर्तव्य यह है, प्राथमिक उद्देश्य यह है कि आप सुरक्षा को सुनिश्चित करिए। अगर सुरक्षा सुनिश्चित है तभी राज्य का जो एग्जिस्टेंस है वो बना रहेगा। राज्य राज्य में विद्यमान संस्थाओं तथा सरकारी और व्यक्तिगत संपत्ति की सुरक्षा महत्वपूर्ण है। अब यहां एक एक वर्ड पर ध्यान दीजिए, ठीक है, कि राज्य में विद्यमान संस्थाओं, संस्थाओं का मतलब क्या हो गया, महत्वपूर्ण संस्थाएं क्या होती हैं, एक विधायिका, एक न्यायपालिका, ठीक है, और विधानपालिका, न्यायपालिका, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव एंड हाँ, तो एक कार्यपालिका, ठीक है। अच्छा, अब ये जो संस्थाएं हैं, विधायिका क्या करती है, नियम कानून बनाती है, न्यायपालिका कोर्ट जुडिशरी है, कार्यपालिका जो सब एग्जीक्यूट करती है। इसकी जितनी संस्थाएं हैं, चाहे वो कोर्ट हुआ, दफ्तर हुआ, इन सभी संस्थाओं का सुरक्षित होना बड़ा इंपॉर्टेंट है। सुरक्षित होने से मतलब यह है कि वो संविधान और नियम कानून के अनुसार चलती रहें, किसी के दबाव में ना काम करें। तो पहली सुरक्षा तो ये होनी चाहिए। उसके बाद सरकारी एवं व्यक्तिगत संपत्ति, ठीक है। अब सरकारी संपत्ति और व्यक्तिगत संपत्ति से आप समझते हैं पब्लिक एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी, यानी सरकार की जो संपत्ति है, ऐसा तो नहीं कि रेलवे है और उसमें कोई भी चढ़ के कुछ भी चोरी करके ले जा रहा है, कोई भी उसको बम से उड़ा रहा है, नहीं, तो ये सब, या कोई किसी का घर है उसमें घुस के डाका डाला जा रहा है, ऐसा नहीं। तो चाहे सरकारी संपत्ति हो या लोगों की संपत्ति हो, सुरक्षित होनी चाहिए, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो राज्य यानी खुद स्टेट जो है, पूरे राज्य की सुरक्षा भी जरूरी है, है ना। देश के रूप में जो देश है, ऐसा तो नहीं कि उसमें कोई घुस के कुछ भी कर रहा है। तो राज्य की सुरक्षा, राज्य में जो संस्थाएं या इंस्टीट्यूशंस हैं उसकी सुरक्षा और संपत्ति की सुरक्षा, ये इंपॉर्टेंट है। यानी जब भी आप सुरक्षा की बात करेंगे तो state, its institutions and public and private property, प्राइवेट प्रॉपर्टी, ये सब सुरक्षित होनी चाहिए। आगे ना बात समझ में? तो चाहे आप वो राज्य हो या उसके संस्थाएं हैं या संपत्ति है, इन सब की सुरक्षा की जब गारंटी रहती है तो वो सुरक्षा की अवधारणा के अंतर्गत देखा जाता है। ठीक है, आगे बात समझ में? अच्छा, आगे देखते हैं। सुरक्षा राज्य एवं व्यक्ति की अनिवार्य आवश्यकता है। अब ये लाइन तो आपको समझने में कोई कठिनाई नहीं होगी ना, इसमें कोई इफ बट होना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट गारंटी है कि सुरक्षा होनी चाहिए और ये कंपलसरी नेसेसिटी है। राज्य के निवासियों की सुरक्षा के लिए और उन्हें किसी संभावित खतरे से बचाने के लिए राज्य द्वारा सैन्य बल भी नियोजित किया जाता है। यानी सैन्य बल नियोजित करने का मतलब क्या है? यानी कि जो आपका डिफेंस फोर्स है उसको हम क्या करते हैं, प्लान करते हैं, संगठित करते हैं। जाहिर सी बात है अगर आपके पास डिफेंस बल नहीं है तो आप कैसे सुरक्षा, आप सिर्फ ये कहते रहे कि हमारे बॉर्डर सुरक्षित होने चाहिए तो क्या इससे होगा? नहीं, आपको सेना चाहिए, आपको वायु सेना भी चाहिए, आपको नेवी भी चाहिए, आपको थल सेना भी चाहिए, ताकि आप थल नभ नभ थल नभ और जल तीनों तरीके से अपने देश को सुरक्षित कर सके। तो हम क्या करते हैं, एक एक डिफेंस सिस्टम का निर्माण करते हैं। भारत में भी क्या है, तीनों तरह की सेनाएं हैं, उसके ऊपर एक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होते हैं और सभी सेनाओं के जो सबसे कमांडर इन चीफ होता है वो कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। हमारे ये मैकेनिज्म है, ठीक है। और एक संस्थागत तरीके से, संवैधानिक तरीके से ये काम करते हैं और इनको अपने तरीके से लिबर्टी मिली हुई है। तो एक सुरक्षा का जो सबसे महत्वपूर्ण अंग हो जाएगा वो क्या हो जाएगी, सेना हो जाएगी। ठीक है, सेना हो जाएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दूसरा एक और लाइन को आप ध्यान से समझिए, जो यहां एक सेना हो गई, दूसरा जो आपने ये लाइन सुनी ना कि राष्ट्रीय हित से सुरक्षा जुड़ी हुई है, तो यहां जरूरी हो जाता है राष्ट्रवाद। राष्ट्रवाद का मतलब कि राष्ट्र में अपनी अनुज्ञप्ति व्यक्त करना या राष्ट्र के प्रति आपका जो समर्पण है वो सर्वोपरि रहना ही राष्ट्रवाद है। ये अगर नहीं रहेगा तो आपकी सुरक्षा कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। बात को समझिए, है ना। राष्ट्रवाद अगर नहीं है, राष्ट्रवाद का मतलब क्या है, सीधे सीधे राष्ट्र के प्रति प्रेम, सिंपल भाषा में बहुत डेफिनेशन है बड़ी बड़ी। राष्ट्र के प्रति आपकी वफादारी, अगर ये मान लीजिए कोई व्यक्ति है उसको राष्ट्र से मतलब ही नहीं है तो क्या करेगा, आईएसआई का मुखबिर बन जाएगा, ले ले आपको सुरक्षा खत्म। तो राष्ट्र हित से जुड़ा है ये बात सबको समझ। तो एक तो सुरक्षा में जो सबसे पहली अवधारणा मेरे हिसाब से होनी चाहिए वो राष्ट्रवाद जरूर होनी चाहिए। अब वो राष्ट्रवाद का गलत इस्तेमाल भी कई बार होता है, ऐसा नहीं है। दूसरा सेना, सेना क्या है, एक बहुत प्रमुख और इंपॉर्टेंट इसका पार्ट हो जाती है। ये सेना थल नभ जल तीनों की है, ये सुरक्षा के लिए जरूरी है। राज्य के निवासी और संस्थाओं की सुरक्षा का पूरा दायित्व राज्य का है। अब ये पूरा पार्ट जो है पुलिसिंग का आ गया, पुलिस, ठीक, यानी जो राज्य के अंदर कानून व्यवस्थाएं हैं या संस्थाएं हैं वो पुलिस के अंतर्गत वो भी सुरक्षित रहनी चाहिए और सेना भी उसमें अपना काम करती है। तो ये सुरक्षा से जुड़ी सब इंपॉर्टेंट चीजें हैं। राज्य द्वारा कानून के उल्लंघनकर्ताओं को दंडित करके जनमानस को सुरक्षा बढ़ाई जाती है, यानी यहां पिक्चर में आ जाएगी न्यायपालिका। <clears throat> मैंने कई बार इस शेर को बोला है कि राहत इंदौरी का एक शेर है कि खुली हवाओं की सोहबत बिगाड़ देती है, कबूतरों को खुली छत बिगाड़ देती है, और जो जुर्म करते हैं इतने बुरे नहीं होते, सजा ना देकर अदालत बिगाड़ देती है। तो ये अदालत बिगाड़े ना, ये न्यायपालिका का जरूरी है। तो उसमें इसमें पुलिस और कोर्ट दोनों की भूमिका आ जाती है, और जो भी राज्य के इन कानूनों का उल्लंघन करते हैं उनको सजा दी जाएगी। अगर नहीं दी जाएगी तो सुरक्षा पर क्या खतरा आएगा? समाज में अराजकता आ जाएगी। अराजकता का मतलब क्या होता है? एनार्की। ठीक है, क्या हो जाएगा? एनार्की। अब ये जो एनार्की है इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि कोई भी अपने नियम कानून को मानने को तैयार नहीं है। कोई जिसको जो भाई उसको पता है कुछ होगा ही नहीं तो मैं क्यों मानूं? तो ये एनार्की की कंडीशन ना आए, इसलिए क्या करना चाहिए? दंडित करना भी आवश्यक है। तो राज्य द्वारा अन्य राष्ट्रों के संभावित आक्रमण से रक्षा करने के लिए हथियारों का प्रयोग किया जाता है। इसको कहते हैं शस्त्रीकरण। यानी जब तक आप दूसरे देशों से या हथियार नहीं, दूसरे देशों से बचने के लिए हथियार नहीं रखेंगे तब तक आपका सुरक्षा नहीं आएगी। और यहां पिक्चर में आएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म, और वो आएगा क्या? शक्ति संतुलन। शक्ति संतुलन जिसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ पावर। यानी आपको भी उतना हथियार रखना पड़ेगा कि कोई दूसरा आप पर हमला ना करे, और करे तो आप निपट ले। इसमें फिर अणु परमाणु बमों की रचना और बाकी हथियार सब कुछ आ जाते हैं। शक्ति सुरक्षा को सुनिश्चित करती है और सुरक्षा राज्य की पहली आवश्यकता है। तो पावर जो है वो सुरक्षा को क्या करती है? इंश्योर करती है। अगर आपके पास शक्ति नहीं है, शक्ति मतलब अच्छे हथियार, अच्छी तकनीक, अच्छी सेना, तो आप सुरक्षा को सुनिश्चित नहीं कर सकते। यह सुरक्षा की अवधारणा से जुड़ी एक बेहद खास बात है जिसका हमेशा आपको ध्यान रखना है। अंतरराष्ट्रीय संबंधों की पूरी व्यवस्था सुरक्षा के इर्द गिर्द घूमती है। बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आप ध्यान से समझिए। जो इंटरनेशनल रिलेशंस आप बनाते हैं उसमें सुरक्षा बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जिसमें कई सारे आप गठबंधन करते हैं। यहां चर्चा आ जाएगी, आगे हम करेंगे इसकी। इसमें क्या होगी? गठबंधन, जिसको अलायंस भी कहा जाता है, है ना, इंटरनेशनल अलायंस या गठबंधन। अब इससे क्या होगा, आप सुरक्षा के दृष्टिकोण से कई गठबंधन करते हैं। आप आर्थिक सुरक्षा के लिए गठबंधन करते हैं, कई सारे इकोनॉमिक फोरम्स में जाकर अलायंस करते हैं। आप राजनीतिक सुरक्षा के लिए कई सारे गठबंधन करते हैं कि कोई देश किसी को परेशान ना करे। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है NATO, North Atlantic Treaty Organisation, जिसमें कौन से देश हैं? जितने पूर्वी यूरोपीय देश हैं, माफ करिए पश्चिमी यूरोपीय देश और अमेरिका है। इसमें यह माना गया है कि भाई अगर कोई एक पर आक्रमण करेगा तो दूसरा भी उसको अपना ऊपर हमला मान लेगा, तो कोई नहीं करता है। वार्सा पैक्ट था जब सोवियत संघ था, सीटो जैसी संस्थाएं आई, तो ये सब क्या है? ये सारी चीजें गठबंधन है सुरक्षा की और अंतर्राष्ट्रीय संबंध है ये को इसके इर्द गिर्द घूमती है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में हम बार बार, जैसे मान लीजिए अभी भारत कर रहा है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, सौर ऊर्जा का गठबंधन। अब उसमें क्या है, पर्यावरण को बचाए रखने के लिए और आर्थिक पक्ष को मजबूत करने के लिए अलायंस है। तो ये इंटरनेशनल संबंध, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से जुड़ा मामला है ना, तो सुरक्षा के इर्द गिर्द घूमती है।
जैसे मान लीजिए चीन है, है ना, तो उससे बचने के लिए क्या क्या उपाय करने हैं, अगर चीन का अतिक्रमण है तो हमें किन देशों से गठबंधन करना है, ये सारी चीजें एक साथ में मिलकर चलती हैं। तो ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट बातें, जितना भी इंटरनेशनल रिलेशंस आप बनाएंगे। अब जैसे मान लीजिए पाकिस्तान चीन के गोद में बैठा है तो उसको लग रहा है भारत से हमें बचाएगा चीन, है ना, तो ये, या मान लीजिए जो सोवियत संघ और चीन, जो यूएसए का शीत युद्ध चलता रहा 1945 1990 तक, तो विश्व के लोग एक आधे धड़े में एक आधे धड़े में जाते गए, ये सब अंतर्राष्ट्रीय संबंध थे, सुरक्षा के लिए ही तो था, भारत गुट निरपेक्ष चला रहा था। तो जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध आप देखते हैं, दूसरे देशों से मिलना, जैसे फ्रांस से हम राफेल का डील करते हैं, ये सारे अंतर्राष्ट्रीय संबंध, सिक्योरिटी इसमें सबसे प्रायोरिटी होती है कि हमारी सिक्योरिटी बनी रहे, हमारी सुरक्षा बनी रहे, है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और देखिए सुरक्षा हर तरह की है, मैं बता रहा हूं, आर्थिक सुरक्षा भी है। मान लीजिए अगर हम अरब कंट्रीज से तेल का डील कर रहे हैं तो हम अपने एनर्जी सिक्योरिटी को इंश्योर कर रहे हैं कि हमारी, हमारा जो ऊर्जा है वो, वो सिक्योर रहे और हमारा आर्थिक बैलेंस ना बिगड़े अगर तेल ना मिले तो। समझ रहे हैं बात? तो पूरा जो इंटरनेशनल रिलेशन है, जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है, वो सुरक्षा पर टिका हुआ है। राज्य हथियारों का संग्रहण सुरक्षा को ध्यान में रख के करते हैं। अब वॉल्टर नामक विद्वान ने सुरक्षा पर एक टिप्पणी करते हुए कहा कि एक राष्ट्र को तभी तक सुरक्षित माना जाना चाहिए जब तक उसे अपने आधारभूत मूल्यों की कुर्बानी के लिए बाध्य न किया जाए, यानी जिसको बोलते हैं बेसिक वैल्यूज। ठीक है, ये जुड़ा हुआ है सीधे सीधे संप्रभुता से। ठीक, वो ये कह रहा है कि आप एक राष्ट्र को तब तक समुचित मानिए जब तक उसे मजबूर न किया जाए कि अपने वो आधारभूत मूल्यों को छोड़ दे। यानी मूल्यों को छोड़ने का मतलब क्या है? अब आप संप्रभु नहीं रहे। जैसे मान लीजिए भारत का यह मूल्य है कि भाई हम परमाणु हथियारों का पहला उपयोग नहीं करेंगे, नो फर्स्ट यूज। अब हमारे ऊपर अमेरिका इतना दबाव बना दे, हमें इतना घेर ले कि बोले कि नहीं परमाणु हथियार छोड़ो इस पर, तो हमारा जो बेसिक वैल्यूज था हमें छोड़ना, कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा, यानी हम संप्रभु नहीं रहे। The very point when you are not able to take your internal and external decisions of your own, that very point your sovereignty is, has been compromised. जिस क्षण आप अपने आंतरिक और बाहरी निर्णयों लेने के लिए स्वतंत्र नहीं हैं, उसी समय आपकी संप्रभुता खत्म हो जाती है और उसी समय आपकी सुरक्षा कॉम्प्रोमाइज हो गई, क्योंकि अब आप अपने बेसिक वैल्यू को छोड़ने के लिए मजबूर हो चुके हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात वॉल्टर ने कही है। अब राष्ट्र द्वारा हथियारों का संग्रहण सुरक्षा को ध्यान में रख के किया जाता है और आवश्यकता पड़ने पर राज्य दूसरे राज्य पर आक्रमण करते हैं, क्योंकि आक्रामकता ही सुरक्षा की सबल गारंटी है। यह भी इंपॉर्टेंट है, जिसको अंग्रेजी में आप कहते हैं एग्रेशन। कभी-कभी क्या होता है, आपने देखा होगा स्कूल में बच्चे को दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, तीन तरह के होते हैं बेसिकली। एक होते हैं, आपने बचपन में देखा होगा, एक ऐसे दोस्त होते हैं जिनको अगर आप मारिए एक थप्पड़ तो चुपचाप सह लेते हैं कि भैया ठीक है, क्या करें, मजबूरी है। दूसरे होते हैं कि चुपचाप जा रहे हैं, कुछ नहीं करेंगे, अगर आपने एक थप्पड़ लिया तो वो दो थप्पड़ लगाएगा, यानी अगर आपने एक्ट किया तो रिएक्ट करेगा।
तो उनसे भी थोड़ा थोड़ा लोग बचते हैं। और सबसे ज्यादा लोग किससे बचते हैं? यार ये जहां देखेगा ना बिना सोचे एक थप्पड़ लगा देगा, तो उससे लोग और दूर भागते हैं। तो ये एग्रेशन है। कुछ देश ऐसे होते हैं जो आपका इंतजार नहीं करेंगे, खुद मारेंगे कि मैं इतना मारता रहूंगा कि ये कभी उठे ना, एग्रेसिव। तो ये भी सिस्टम अपनाया जाता है कई बार सुरक्षा को रखने के लिए कि खुद एग्रेसिव रहिए, मारते रहिए। तो सुरक्षा के दृष्टि से राष्ट्र सैनिक संगठन का निर्माण कर लेते हैं, जैसे नाटो, सीटो, सेंटो, वार्सा पैक्ट, ये सारे कुछ ऐसे गठबंधन या अलायंस हैं जो सुरक्षा के लिए किए जाते हैं। यानी सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है या क्या-क्या अंग काम करते हैं। तो <clears throat> सुरक्षा के उपाय या स्टेप्स अगर आप करें तो एक तो इसमें राष्ट्रवाद की भावना जरूरी है, ठीक। दूसरा सैन्य संगठन जरूरी है, या लोग बनाते हैं, आप कह लीजिए कि लोग ऐसा करते हैं, इस पॉइंट्स में आप लिख सकते हैं। तीसरा गठबंधन, अलायंस, ये भी किया देखा जाता है। चौथा आक्रामकता, ये भी एक पॉइंट देखा जाता है। उसके बाद शक्ति संतुलन, क्योंकि शक्ति अगर नहीं रहेगी तो आपको कोई भी आंख दिखा सकता है, और शक्ति रहेगी तो कोई आंख नहीं दिखा सकता। ये बुलेट पॉइंट जैसे हम नोट करते हैं, आप नोट कर लीजिए। राष्ट्रवाद, सैन्य संगठन, गठबंधन, आक्रामकता, शक्ति संतुलन, तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं नेशनलिज्म, ठीक है जी। इसको बोलते हैं, एक तरह से कह सकते हैं कि आर्म फोर्सेस, इसको अलायंस, ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी इसको लिख सकते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस, इसको बोलते हैं एग्रेशन, ठीक है, और इसको बोलते हैं पावर बैलेंस। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो सुरक्षा के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं या सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए भिन्न भिन्न देशों द्वारा उठाए जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ गठबंधन भी किए जाते हैं जो बेहद जरूरी हैं, इसको भी आप एकदम महत्वपूर्ण रूप से ध्यान रखेंगे। अब देखिए, निशस्त्रीकरण के जो प्रयास किए जाते हैं उन सबका उद्देश्य राष्ट्रों की सुरक्षा से होता है, इसको बोलते हैं, इसमें एक पॉइंट आप और लिख सकते हैं, निशस्त्रीकरण, है ना, जिसको बोलते हैं डिसआर्मामेंट। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि भैया एक काम करो, हम सभी अपने अपने हथियारों को खत्म कर देते हैं, ना हथियार रहेंगे ना खतरा रहेगा। जैसे आज पूरी दुनिया में इस बात की आशंका है कि अगर तृतीय विश्व युद्ध हो गया तो पूरी दुनिया में नाखून भी नहीं बचेगा। तो ये खतरा क्यों है? परमाणु बम या अणु बम होने के कारण है। तो चलो ना एक काम करते हैं, सारे अणु परमाणु बमों को ही नष्ट कर देते हैं। तो अगर ऐसा हम कर लेंगे तो कोई खतरा ही नहीं रहेगा। तो इसके लिए निशस्त्रीकरण की बात की जाती है। परमाणु क्षमता सुरक्षा के समक्ष एक बड़ी चुनौती है। तो विश्व सुरक्षा को खतरा उन राष्ट्रों से नहीं जिनके पास परमाणु हथियार नहीं है।
उन राष्ट्रों से है जिनके पास है, और ये बात सभी लोग जानते हैं। इसीलिए देखिए पाकिस्तान जैसा छोटा देश भी भारत को कहता है हम परमाणु हथियार चला देंगे। चला ना भाई, एक स्टेट ले जा, हम परमाणु, अटल बिहारी वाजपेयी के सामने ऐसी धमकी आई कि भैया हम परमाणु हथियार चला लेंगे, तो अटल जी ने कहा भैया हम दिल्ली तक गंवा देंगे, ठीक है, पर कल का सूरज पाकिस्तान नहीं देखेगा इसकी गारंटी है, यानी हम मारेंगे तो एक बार में ही खत्म हो जाओगे। तो ये जो टकराव है इससे भी खतरा बना है। तो कई बार प्रयास किया गया कि इन परमाणु हथियारों को रोका जाए, प्रसार रोका जाए, पर इसके लिए जो समझौते होते हैं वो विभेदकारी होते हैं। जैसे सीटीबीटी का एक उदाहरण आगे आएगा, comprehensive nuclear test ban treaty, ये उन्नीस सौ छियानवे में बनी। इसमें यह कहा गया कि जितने देशों के पास अब हथियार नहीं है, अब कोई परमाणु परीक्षण नहीं होगा, है ना, लेकिन ये बोला गया कि जिनके पास है वो रहेगा और बाकी लोग नहीं करेंगे। तो भाई इस पर भारत साइन नहीं कर रहा है। तो प्रयास तो किया जा रहा है, पर वो प्रयास अभी इतना सफल होता दिखाई नहीं दे रहा है। सुरक्षा को खतरा किसी भी राष्ट्र के लिए चिंता का विषय है। एक राष्ट्र तभी तक सुरक्षित है जब तक इसकी सुरक्षा को खतरा ना हो। वेरी बुजान की धारणा है कि सुरक्षा का आशय है राष्ट्र द्वारा धारित मूल्य जीवन प्रणाली को कोई खतरा ना हो। बिल्कुल ठीक बात। तो जो मैंने अभी अभी ये बैरी बुजान से पहले भी वॉल्टर ने लगभग इस तरह की बात की कि जो जीवन प्रणाली है, जो वैल्यूज हैं, जिस तरह के जीवन जिया जाता है, उस पर कोई खतरा ना हो, है ना, और वो जीवन मूल्य सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सब होते हैं। तो यदि सुरक्षा का व्यापक अभिप्राय लिया जाए तो इसके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरण विषयक आयाम हैं। तो अगर सुरक्षा के राजनीतिक बात की जाए तो ये तब तक राजनीतिक सुरक्षा है जब तक संप्रभुता से कोई खिलवाड़ ना हो। संप्रभुता यानी आप अपने निर्णय खुद ले सकें। ये आर्थिक सुरक्षा तब तक होती है जब तक अपने आर्थिक हितों की, अपने आर्थिक हितों से समझौता ना हो। ठीक, यानी आपको कोई बाध्य न करे कि आप अपने आर्थिक निर्णय इस प्रकार बनाएं कि दूसरे को फायदा हो, तब तक हम आर्थिक रूप से क्या है, सुरक्षित हैं। सामाजिक क्या है, जीवन मूल्यों, जो जीवन आपका मूल्य है कुल मिलाकर जीवन मूल्य सुरक्षित रहें। मतलब क्या है, मान लीजिए अगर हमारे जीवन मूल्य भारत में है धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता, यानी सभी धर्म मिलजुल कर रहे हैं, पर अगर उसमें कोई आग लग जाए, उसमें दंगे हो जाए, तो क्या सामाजिक सुरक्षा है? नहीं है। और लास्ट में पर्यावरण, तो पर्यावरण सुरक्षा क्या है? जब कोई देश पर्यावरणीय प्रदूषण, वैश्विक ताप, इनसे परेशान न हो, इनसे दुखी न हो, इनसे जान माल न गवाए, तब तक वो पर्यावरणीय सुरक्षा पाता रहेगा। तो राजनीतिक, अगर आप सुरक्षा का व्यापक दायरा देखें तो सुरक्षा, राजनीतिक सुरक्षा तब कही जाती है जब आप पूरी तरह सोवरेन हो, आपकी संप्रभुता को खतरा ना हो। आर्थिक सुरक्षा तब तक होती है जब आपके आर्थिक हितों को कोई दूसरा डील ना कर रहा हो। सामाजिक सुरक्षा तब तक होती है जब तक सामाजिक सौहार्द बना रहे।
और पर्यावरणीय सुरक्षा तब तक होती है जब तक आप प्रदूषण या इस तरह के महत्वपूर्ण चीजों से परेशान न रहें। तो ये कुल मिला जुलाकर सुरक्षा की एक महत्वपूर्ण अवधारणा थी जिसे मैं आपको बताना चाह रहा था। सुरक्षा का मतलब आप समझ लीजिए, या सुरक्षा किन किन बिंदुओं से बनती है और किस किस प्रकार के यहाँ पर स्टेप्स लिए जाते हैं ताकि सुरक्षा को सुनिश्चित रखा जा सके, ये भी चीजें हमने देख ली। तो I hope कि इसका एक बेसिक कंसेप्ट या बेसिक परिचय आपको अब समझ में आ गया होगा। और अब आगे के टॉपिक में हम जरा सा सुरक्षा के प्रकार और इन चीजों को डिटेल में देखेंगे और धारणाओं के प्रकार को देखेंगे। पर इससे पहले कि सेशन समाप्त हो, एक खास बात सुन के जाइएगा कि Magnet Brains का जो प्लेटफॉर्म है वो आपको एक साथ ये सारी चीजें बिल्कुल निःशुल्क दे रहा है। यानी सीबीएसई आप इंग्लिश हिंदी मीडियम में भी पढ़ सकते हैं, NTSE olympiad, IIT JEE, NEET, UP Bihar board, bank insurance, जितने कंपटीशन के कोर्सेज हैं वो सारी की सारी चीजें आप बिल्कुल 100% बिना किसी कूपन कोड का फ्री में देख सकते हैं। चाहे हमारी वेबसाइट से देखिए, चाहे हमारे Magnet Brains के ऐप से देखिए, या हमारे यूट्यूब मंच पर देखिए। जैसे Magnet Brains Hindi का यूट्यूब चैनल है जहां 7 से 12 तक की शिक्षा आपको हिंदी माध्यम में निःशुल्क मिल जाती है। मैग्नेट ब्रेन्स जो मेन चैनल है उस पर इंग्लिश मीडियम में मिल जाती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फ्री एजुकेशन का प्लेटफॉर्म Magnet Brains आपको प्रोवाइड कर रहा है। हाँ, जो भी नए अपडेट्स हैं उसके लिए हमारे social media, Facebook, Telegram, Instagram, इन ट्विटर, इन सभी चीजों पर Magnet Brains को आप फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपको सारी जानकारी मिलती रहे। केवल आपको एक काम करना है, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और कमेंट बॉक्स में अपनी फीडबैक जरूर बताइए कि आपको ये सेशन कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं। बाकी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.